Hi everyone, I am Dr. Anujja Anand, Consultant Department of Nuclear Medicine, Venkateshwar Hospital, Delhi. आज हम बात करेंगे Neuroendocrine Tumors के बारे में. ये tumor हमारे body के Neuroendocrine System के tumors होते हैं, जो की nerve cell या endocrine cells से बने हुए होते हैं. पेशन्ट को इन tumors की वज़े से symptoms हो सकते हैं, जैसे कि nausea, vomiting, flushing, glucose का body में कम होना और weight loss. अब ये tumors पाए कहां जाते हैं? Neuroendocrine Tumors जादा तर gastrointestinal tract में पाए जाते हैं, जैसे कि large intestine, small intestine, appendix. फेफ्रो में भी ये tumor पाया जा सकता है, जिसे कहते हैं carcinoid. Pancreatic Tumors भी बहुत कॉमन है. अब इस tumors में करते क्या हैं? एक पार patient को डाइगनोज हो गया कि Neuroendocrine Tumor है, तो हमें हमारे पास choices होते हैं, कि अगर वो एक चगे पे है, आपरेबल है, तो उसको सरजरी करके निकाल देते हैं. अगर वो फैला हुआ है, बहुत सारे organs को involve कर रहा है, या फिर दूसरे organs में फैल गया है, जिसको metastasis कहते हैं, तो उन cases में somatostatin analogs का यूज किया जा सकता है, और treatment options हैं, जैसे कि chemotherapy, immunotherapy, targeted therapy, इन tumors में इनका यूज बहुत जादा नहीं है, पर selected patients में जिनमें और कुछ treatment options अवेलेबल नहीं है, उनमें हम इनका यूज कर सकते हैं. एक बहुत important चीज जो treatment के लिए है, वो है peptide receptor radionucleid therapy, जो कि हम आगे बात करेंगे, जिसके बारे में. दूसरी चीज है, लिवर डिरेक्टर थेरिपीज, अगर मान लीजे, एक ट्यूमर का प्राइमरी साइट है, और लिवर में एक दो metastasis हैं, तो उसको radio frequency ablation से, या फिर hepatic artery embolization से treat किया जा सकता है. इस cases में, जैसे कि PET CT बहुत सारे cancers में यूज किया जाता है, diagnosis के लिए और follow-up के लिए, ये बहुत सारे medicines से किया जा सकता है, जैसे FDG, डोटा पेप्टाइड, PSMA, इत्यादी. इस cancers में, निूरो एंडोक्राइड ट्यूमर में, हम डोटा पेप्टाइड, PET CT करते हैं. ये इस प्रिंसिपल पे बेस्ट है, कि निूरो एंडोक्राइड ट्यूमर के ऊपर, ऐसे रिसेप्टर्स पाए जाते हैं, जिनको हम सुमाटोस्टाइड रिसेप्टर्स कहते हैं, जिसमें ये डोटा पेप्टाइड जाकि लोकलाइज करता है, हमें ट्यूमर का साइट बताता है, कि कहां का ट्यूमर है, इसका एक्स्टेंट बताता है, और एपरेबल है या नहीं है, ये बताता है, कौन से ओर्गंस में फैला हुआ है, मतलब कि metastasis कहां कहां हुआ है ये बताता है और जिन में already diagnosed है neuroendocrine tumor और वो किसी therapy ले रहे हैं किसी के लिए therapy तो उसमें ये बताता है कि residual tumor है या फिर recurrence मतलब कि वापस तो नहीं आ गया treatment के बार tumor treatment effective है progression तो नहीं हो रहा तीसरी चीज है somatostatin receptors avidity बताता है dota receptor dota uptake अगर ज्यादा है patients में तो उनमें somatostatin receptor therapy या PRRT अच्छा effect लाती है और उसको treat किया सकता है dota pexity और PRRT peptide receptor radionucleid therapy बहुत ही important है और नुरो-endocrine tumor के diagnosis के लिए और management के लिए जो की Venkatational Hospital में available हैं last I want to say like in any other cancers neuroendocrine tumor के management के लिए भी the key is early diagnosis and treatment thank you